कभी परिचय नाम मैथली शरण गुप्त जन्मस्तान चिरगाव जिला जहांसी उत्तरप्रदेश जन्मति थी सन अठासो छे आसी मृत्युति थी सन उन्निसो चौसट मुख्यकृतियां साकेत महकाव्य यशोधरा, पंच्वटी, भारत भारती, जैद्रत वद, आधी का विसंग्रह है विशेश उपाधी, रास्ट्र कवी विशेशता अपनी कविताओं में भारतीय जीवन को समझ एवं प्रस्तूती करण का प्रयाद किया है कविता का गान कीजिए मां कह एक कहानी बेटा समझ लिया क्या तूने मुझे को अपनी नानी मां कह एक कहानी मां कह एक कहानी कहती है मुझे से यह चेती तू मेरी नानी की बेटी कह मां कह लेटी हे लेटी राजा था या रानी मां कह एक कहानी तू है थी मान धन मेरे सुन उपवन में बड़े सवेरे सात ब्रवन करते थे तेरे जहां सुर्वी मन मानी जहां सुर्वी मन मानी हामा यही कहानी वर्ण वर्ण के फूल थिले थे जर्मल करहिं बिंदु जिले थे हलके जोके फिले मिले थे लहराता था पानी लहराता था पानी हाम हाम यही कहानी गौत थे खग कल कल स्वरं से सहसाएक हलस उपर से गिरावे दग होकर खग शरं से हुई पक्ष के हानी हुई पक्ष के हानी करुणा भरे कहानी जोक उल्हों ने उसे उठाया नया जन्मता उसने पाया इतने में आखे तक आया लक्ष से दिकामानी लक्ष से दिकामानी कोमल कठिन कहानी मांगा उसने आहत पक्षी तेरे ताथ किन्तू थे रक्षी तब उसने जो था खंग भख्षी हठ करने के ठानी हठ करने के ठानी अब बढ़ चले कहानी हुआ विवाद सदय निरदय में अभय आग रही थे स्व विशय में गई बात तब न्यायाले में सुनी सभी ने जानी सुनी सभी ने जानी व्यापक हुई कहानी राहुल तू निल नय कर इसका न्याय पक्ष लेता है किसका कह दे निर्भय जय हो जिसका सुननू तेरी बानी माओ मेरी क्या बानी मैं सुन रहा कहानी कोई नीरप राध कमारे तो क्यों दुसरें उसे उबारे रख्षक पर भख्षक को उबारे न्याय जया कादानी तूने सुनी कहानी तूने सुनी कहानी तूने सुनी कहानी तूने सुनी उयाँ तूने सुनी अजय झाल नहीं तूनन